नमस्कार दोस्तों, मैं Dr Suresh Parihar आज आप सभी के बीच में ओवरथिंकिंग की समस्या लेकर आया हूं कि ओवरथिंकिंग जो है उससे कैसे निपटें, ओवरथिंकिंग की समस्या जो है उसके कारण क्या है और कारणों से हम निवारण तक कैसे पहुंचे। दोस्तों, सबसे पहली और सबसे ज़रूरी बात यह है ओवरथिंकिंग के बारे में कि जैसे गाड़ी होती है उसका आप अगर एक्सेलरेटर दबाते जाओ तो उसका इंजन तो बहुत चलेगा, अगर गाड़ी स्टार्ट है तो इंजन तो बहुत चलेगा, लेकिन जब तक आप गियर नहीं लगाओगे तब तक वो गति नहीं करेगा, यानी कि काम कुछ भी नहीं होगा। तो ओवरथिंकिंग की समस्या कुछ इसी प्रकार से होती है कि आपका माइंड चलता तो बहुत है, बातें तो बहुत सोचता है, बात दिमाग में बहुत सारी चीज़ें आती है, ये हो जाए वो हो जाए, यहाँ नहीं वहाँ नहीं। वो एक मंकी माइंड की तरह होता है दोस्तों कि आप बैठे यहाँ पर हो लेकिन आपका जो दिमाग है वो कभी यहाँ है, कभी उछल कर वहाँ, कभी उछल कर कहाँ, तो इस प्रकार से वो घूमता फिरता रहता है। कल मैं एक हॉस्पिटल में गया था और वहाँ पर मेरा एक ख़ास दोस्त, एक ख़ास जूनियर वो मुझे मिला और उसने मुझे ये सवाल पूछा। तो मैंने शुरुआत में उसको एक फर्स्ट स्टेप बताया और फर्स्ट स्टेप को पूरा करना यद्यपि उसने उचित नहीं समझा, लेकिन वो फर्स्ट स्टेप ये था कि दोस्तों नींद जो है वो आपकी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। नींद जब आप अपने माइंड को पूरी नींद देते हो तो वो उत्साह में होता है, वो जोश में होता है, और जब जोश में उत्साह का जब माइंड होता है तो वो किसी एक काम पर, किसी एक बात पर फोकस करने में ज़्यादा विश्वास रखेगा कि आपका माइंड तब तक फोकस नहीं होगा तब तक जब तक उसको विश्वास ही नहीं होगा कि मैं ये काम कर सकता हूँ क्या। जब माइंड के अंदर विश्वास की कमी होती है, जब माइंड थोड़ा सा परेशानी में होता है, जब माइंड थोड़ा सा डिप्रेशन में होता है, उस वक्त हमें ओवरथिंकिंग की जो समस्या है वो ज़्यादा होती है। दोस्तों ये समस्या जो है वो एक रिएक्टिव माइंड की वजह से होती है, मंकी माइंड भी कह सकती हूँ कि जो एक एक जगह पर टिकता नहीं है। तो यहाँ पर कंसंट्रेशन का अभाव होता है, यहाँ पर आपका माइंड एक ही बात पर या फिर एक टास्क पर फोकस होने में परेशानी अनुभव करता है। तो हम इस समस्या से कैसे निपटें? सबसे पहले आपको क्या करना है दोस्तों, इसको समझने के हिसाब से इसे समझ सकते हो कि अभी तक आपने गाड़ी को स्टार्ट किया, आप एक्सेलरेटर दबाते जा रहे हो लेकिन गियर नहीं लगाया। गियर का मतलब होता है गियर कौन सा लगाओगे, पहला गियर लगाओगे, यानी कि आप जब आप ओवरथिंकिंग का शिकार हो तब आप सबसे पहले अपने एक्सेलरेटर से पैर हटाओगे, यानी कि अपने माइंड को थोड़ा रिलैक्स करोगे। उसकी जो आरपीएम है वो अगर पाँच छः हज़ार चल रही है तो आप इसको दो हज़ार पर लेकर आओगे, यानी कि थोड़ा रिलैक्स करोगे। उसके बाद आप डिसाइड करोगे कि आपके लिए सबसे इम्पोर्टेंट काम कौन सा है।
यानी कि पहला गियर ढूंढोगे कि पहला गियर इस गाड़ी में कैसे लगेगा। उसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट काम पर आप ध्यान लगाओगे और उस काम के साथ में आप जुड़ जाओगे। धीरे धीरे शुरुआत के अंदर उसके साथ धीरे धीरे कीजिए, काम को स्लोली कीजिए ताकि माइंड उस काम के लिए अडेप्ट हो। जैसे ही वो एक काम पूरा होता है उसके बाद में ही उस काम को छोड़ना है, उससे पहले उस काम को छोड़ना नहीं। उस काम को पूरा करें, अपने आप को एक शाबाशी देवें, फिर दूसरे काम के साथ जुड़ें और फिर इसके बाद तीसरे काम। आप होश ही के साथ, पूर्ण होश रखते हुए अगर आप इस प्रकार से टास्क करते हो तो एक टाइम पर एक टास्क के के ऊपर फोकस करने का आपका जो अभ्यास है, आपके माइंड का जो अभ्यास है वो पूर्ण होता है और इसी के साथ में आपकी ओवरथिंकिंग की समस्या समाप्त होती है, आपकी प्रोक्रेस्टिनेशन की जो समस्या है वो समाप्त होती है, आप मुक्त होते हो बहुत सारी मानसिक जो द्वंद्व है उनसे। तो मैं आपको यही कहना चाहूँगा इस शॉर्ट वीडियो के माध्यम से कि आप अपने माइंड को एक नेचुरल जो शक्ति है वो देवें नींद के द्वारा, आप उसको एक अच्छा न्यूट्रिशन देवें, आप इंटरटेनमेंट का भी ध्यान रखें, आप थोड़ी एक्सरसाइज का भी ध्यान रखें जो अक्सर जो हमारे रेजिडेंट साथी है उनके साथ में हो जाती है। और ये जो समस्या है वो रेजिडेंट्स के साथ भी होती है, लेकिन उससे ज़्यादा ये समस्या स्टूडेंट्स के साथ में होती है जो ख़ास तौर पर कोचिंग के स्टूडेंट हैं। मैं अभी सीकर शहर में खड़ के आप सभी के लिए ये वीडियो शूट कर रहा हूँ, तो सीकर के अंदर जितने भी जो कोचिंग के स्टूडेंट्स हैं उन सभी तक ये वीडियो ज़रूर जाए। इसके लिए आप सभी तहे दिल से इस वीडियो को पूरे अच्छे से शेयर करें सभी के साथ में। और अगर कोई आपका सवाल है तो आप हमें इसी वीडियो के साथ में कमेंट कर सकते हैं। अच्छी लगी वीडियो तो इसको लाइक करें और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you. जय हिंद, जय भारत।